जय हिंद डियर स्टूडेंट्स, और आप सब कैसे हैं? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। जल्दी से जल्दी अभी आप जुड़ जाइए और थंब में प्रेशन कीजिए जिससे कि मुझे पता चले कि आप जुड़ चुके हैं। ठीक है, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक शानदार सेशन RRB group D के लिए साइंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने वाले हैं। ठीक, तो ये सीरीज में क्लास चलती है सुबह मॉर्निंग आठ बजे, डेली ये सीरीज चल रही है सुबह मॉर्निंग आठ बजे से। ठीक, तो आज क्लास थोड़ा आपकी लेट हो गई, नेटवर्क का कुछ इशू है, जो इंटरनेट फाइबर है वो नहीं आ पा रहा है, तो मोबाइल से कनेक्ट करके आपकी क्लास को जारी किया गया है। तो जल्दी से जल्दी सभी जुड़ जाइए, आज आपकी क्लास थोड़ी लेट हो गई इस कारण, तो जल्दी से जुड़िए, जल्दी जुड़ जाइए। और एक शानदार सेशन हम करने वाले हैं इस क्लास में। क्लास को थोड़ा फास्ट करेंगे, क्लास ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट कर देते हैं क्लास को। देखिए डिस्प्ले पे पहला क्वेश्चन आपके सामने लगा हुआ है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सॉल्व कीजिए। विद्युत बल्ब के एक फिलामेंट में, फिलामेंट द्वारा 9 मिनट में 0.75 एम्पियर की धारा ली जाती है। धारा के माध्यम से प्रभावित होने वाले आवेश की मात्रा ज्ञात कीजिए। बताइए, इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, अच्छा क्वेश्चन है। चलिए, आज क्लास लेट हो गई है तो इस वजह से स्टूडेंट नहीं जुड़ पा रहे हैं, क्योंकि उन्हें देखो एक बार शेयर कर दीजिए, जो भी है शेयर जरूर कर दीजिए, जिससे कि और भी लोग सभी जुड़ पाएँ। क्वेश्चन आपके सामने डिस्प्ले पर लगा हुआ है, सॉल्व कीजिए। साइंस का बहुत ही न्यूमेरिकल अच्छा क्वेश्चन है, तो जल्दी से जल्दी सॉल्व कीजिए। जवाब दीजिए इसका क्या होगा, जब तक मैं चेक कर लेता हूँ कुछ। चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को, ठीक है, टाइम भी हो गया। देखिए क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा, आवेश की मात्रा पूछी है। आवेश क्या ज्ञात करना है, आवेश आपसे पूछा गया है। चलिए देखो, विद्युत धारा, विद्युत धारा बराबर होता है आवेश बट्टे समय, आवेश बट्टे समय, ये होता है आपका फॉर्मूला। ठीक, अब देखो हमें क्या ज्ञात करना है, हमें ज्ञात करना है आवेश। क्या ज्ञात करना है हमें? आवेश हमें ज्ञात करना है। तो आवेश बराबर क्या हो जाएगा, आवेश, आवेश बराबर ये इधर आएगा, ये मल्टीप्लाई में चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, विद्युत धारा, धारा इंटू समय, विद्युत धारा इंटू समय। अब देखो विद्युत धारा हमें कितना दे रखा है, विद्युत धारा zero point seven ampere, zero point seven ampere. उसके बाद हमें समय के दे, कितना दे रखा है, नाइन मिनट, नाइन मिनट मिनट में दे रखा है, इसे हम क्या कर लेंगे, सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे, तो साठ से इसका मल्टीप्लाई कर दीजिएंगे। अब देखो क्या सिंप्लीफाई कर लीजिए, इस जीरो इसको हटाएंगे तो नीचे दो जीरो लग जाएंगे, हंड्रेड, पच्चीस तिया पचहत्तर और पच्चीस चौका सौ, चार से साठ कट जाएगा पंद्रह बार, ठीक है, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस और इंटू नाइन। अब देखो नाइन का मल्टीप्लाई कीजिए, स्मार्ट तरीके से कीजिए, नौ चौक छत्तीस, तीन सौ साठ ये हो गया, और नौ पंजे पैंतालीस, तीन सौ साठ और पैंतालीस कितना हो गया, चार सौ पाँच, चार सौ पाँच, चार सौ पाँच कूलाम क्या होगा आपका आंसर होगा, option number D, option number D आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर, चार सौ पाँच कूलाम। चीजें समझ पे आई, चार सौ पाँच कूलाम आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर होगा, चार सौ पाँच कूलाम। ठीक, बिमल ने दिया है ए दो सौ सत्तर, राहुल ने ए। चलिए चार सौ पाँच कूलाम हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। ठीक है, देखिए पौधों में लचीलापन प्रदान करने वाले स्थायी ऊतक को कहा जाता है। पौधों में लचीलापन प्रदान करने के लिए प्रदान करने वाले स्थायी ऊतक को कहा जाता है एरेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा, कोलेनकाइमा और पेरेनकाइमा। चार ऑप्शन आपके सामने हैं डिस्प्ले पर, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा कमेंट करके। इसका राइट आंसर क्या होगा कमेंट करके बताइए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। पौधों में लचीलापन प्रदान करने वाले स्थायी ऊतक को कहा जाता है। भाई शेयर कीजिए वीडियो को, आज लेट की वजह से थोड़ा नहीं जुड़ पा रहे हैं, शेयर कीजिए। राहुल का आंसर आ गया है दो का सी। और दीजिए जो भी लोग जुड़े हुए हैं सभी जवाब दीजिए, क्या होगा इसका राइट आंसर। राहुल दिनकर दो का बी। और दीजिए जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए, क्योंकि क्लास थोड़ा लेट है आज, तो लेट टाइम से फिनिश करना होगा, जल्दी कीजिए।
चलिए देखो इसका ऑप्शन नंबर क्या होगा, कोलेनकाइमा। कोलेनकाइमा लचीलेपन के लिए होता है ये, लचीलापन, रुको सॉरी, हाँ, लचीलापन, लचीलापन। अब स्क्लेरेन्काइमा किसके लिए होता, होता है ये ऊतक? ये होता है आपको कठोर के लिए। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, कठोर और दृढ़, पौधे को कठोर और दृढ़ बनाने के लिए किया जाता है इसका, ठीक। और इसके बाद आपका नेक्स्ट है पेरेन्काइमा, ये अंतरकोशाओं के वे-, संचारित विरल के लिए किया जाता है और इसका पौधे की पतली दीवार के लिए, पतली दीवार, पौधे की पतली जो परत हो दीवार के लिए, ठीक। तो चीजें समझ में आ पाई यहां तक? कोलेनकाइमा राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, लचीलेपन के लिए क्या होगा, कोलेनकाइमा। ये चीजें याद कर लीजिए, सीधे सीधे दोनों ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे, स्क्लेरेन्काइमा और कोलेनकाइमा। स्क्लेन, कोलेनकाइमा लचीलापन के लिए और स्क्लेरेन्काइमा कठोर और दृढ़ बनाने के लिए किया जाता है, ठीक। तो चीजें समझ पाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए खाली स्थान दर्शाता है कि एक तत्व की परमाणु संख्या उसके परमाणु द्रव्यमान की तुलना में अधिक मौलिक गुण हैं। तो ये कौन दर्शाता है? Henry Cavendish, John Newland, Henry Moseley और डे-, डेमित्र मेंडलीफ। बताइए कौन से जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने ये सिद्ध किया, मतलब कि एक तत्व की परमाणु संख्या उसके परमाणु द्रव्यमान की तुलना में अधिक मौलिक गुण हैं। बताइए क्या जवाब होगा इसका राइट आंसर, दीजिए कमेंट्स में, कमेंट में इसका जवाब दीजिए, क्या होगा इसका राइट आंसर, सही आंसर इसका क्या होगा बताइए। शेयर नहीं कर रहे हो भाई, शेयर करो वीडियो को, लाइक के लिए हम नहीं बोलते, हम इतना आपसे शेयर के लिए बोलते हैं ओनली, क्योंकि जब शेयर हो जाएगी तो लोग तो लाइक तो अपने आप स्वतः ही कर देंगे। चलिए देखो समझ लेते हैं, समय हो गया। एक तत्व की परमाणु संख्या और उसके परमाणु द्रव्यमान की तुलना में अधिक मौलिक गुण होते हैं, तो ये किसने सिद्ध किया, किसने बताया? हेनरी मोस्ले। हेनरी मोस्ले ने, इन्होंने 1913 में क्या दिया? आधुनिक, आधुनिक आवर्त सारणी, आधुनिक आवर्त सारणी, आधुनिक आवर्त सारणी, मेंडलीफ आवर्त सारणी का जनक कहा जाता है इन्हें, आवर्त सारणी का जनक, आवर्त सारणी का जनक। न्यूलैंड ने क्या दिया? न्यूलैंड ने अष्टक नियम दिया था, अष्टक।
ये भी असफल रहे, ये भी बनाने लगे थे आवर्त सारणी। सबसे पहले कौन आए थे? डोबेराइनर आए थे, ठीक है। उसके बाद हेनरी केवेन-, कैवेंडिश ने की हाइड्रोजन की खोज की। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन की खोज किसने की? Henry Cavendish. तो ये क्वेश्चन आपसे देखो बार बार रिपीट होते हैं कि मेंड-, आधुनिक आवर्त सारणी का जनक कौन मा-, कौन है, तो मेंडलीफ लगाएँगे। और मॉडर्न आधुनिक आवर्त सारणी, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के जो जनक हैं वो किसको लगाओगे? मोस्ले को। न्यूलैंड ने क्या दिया? अष्टक नियम दिया। और डोबेराइनर ने क्या दिया? त्रिक सिद्धांत दिया था। और इसके बाद आपने ऑप्शन में है हेनरी कैवेंडिश, इन्होंने क्या किया? हाइड्रोजन की खोज की, ठीक। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, बहुत ही प्यारे क्वेश्चन है। चलिए देखिए, न्यूटन का गति का तीसरा नियम निम्नलिखित में से किस स्थितियों पर लागू होता है? चार स्थिति आपके सामने थ्योरी बेस दी हुई है, तो बताइए कौन से ऑप्शन पर लागू होगा न्यूटन का तीसरा नियम। न्यूटन का तीसरा नियम, न्यूटन का तीसरा नियम क्या है? क्रिया प्रतिक्रिया का नियम होता है। कौन सा? क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। चलो मैंने इतना हिंट दिया आपको, अब इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी आ जाना चाहिए कमेंट्स में। क्या है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम? दीजिए इसका कमेंट में जवाब, क्या होगा इसका राइट आंसर। जब कोई व्यक्ति नाव से नदी के किनारे कूदता है तो नाव पीछे की ओर जाती है। जब कोई व्यक्ति सीमेंट वाली फ्लोर पर गिरता है, तेजी से चलती क्रिकेट गेंद को पकड़ते समय एक क्षेत्ररक्षक अपने हाथों को पीछे की ओर करता है। एक बस में खड़े यात्री पीछे की दिशा में गिरते हैं जब स्थिर बस अचानक चलती है। जब रुकी हुई बस, स्थिर मतलब रुकी हुई बस अचानक से चलती है। तो बताइए, ये तो बहुत सरल क्वेश्चन है, बताइए क्या होगा जवाब? फर्स्ट होगा, सही है। और दीजिए कमेंट में जवाब, तुम्हारा क्या जवाब है? फर्स्ट ही है, कंफर्म? ठीक, पहला ही होगा ये, बिल्कुल सही। क्रिया प्रतिक्रिया का नाम सीधा सीधा लग रहा है। जब कोई व्यक्ति नाव से नदी के किनारे पर कूदता है तो नाव जब वो कूद रहा है तो नाव पर भी प्रेशर लगा और नाव पीछे को उठ जाती है, व्यक्ति आगे। तो यहाँ क्रिया और प्रतिक्रिया का नियम लगता है। एक उदाहरण और भी पूछ लेता है यहाँ से कि रॉकेट लॉन्चिंग में जो कौन सा नियम लगता है, तो वहाँ भी कौन सा नियम लगता है? तृतीय नियम लगता है। ठीक, तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? राइट आंसर होगा। चलिए देखिए, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति के कारण होती है। जो पृथ्वी है उसके चारों ओर चंद्रमा क्या करता है? चक्कर लगाता है, घूर्णन करता है। तो वो किस कारण करता है? गुरुत्वीय बल, अपकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल, नाभिकीय बल। बताइए इसका जवाब क्या होगा? अच्छा तुम बताओ भाई। गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वीय बल।
राहुल ने दिया है फोर का ए, सही जवाब। देखो इसका क्या होगा राइट आंसर? पृथ्वी, यह है गुरुत्वीय बल। गुरुत्व बल वह बल जो किसी भी वस्तु और पिंड को अपने केंद्र की ओर आकर्षित करे। कुछ चीजें नहीं लिख रहा हूं मैं क्योंकि क्लास थोड़ा फास्ट करना है। गुरुत्व बल किसे कहते हैं? वह बल जो किसी भी वस्तु या पिंड को अपनी केंद्र की तरफ आकर्षित करती है, खींचती है, उसे क्या कहा जाता है? गुरुत्व बल कहा जाता है। तो पृथ्वी में क्या है? अपना खुद का गुरुत्व, गुरुत्व है, और जो प्रत्येक वस्तु, हम कोई वस्तु अगर ऊपर भी फेंकते हैं तो वो तुरंत अपनी तरफ पृथ्वी के केंद्र की तरफ खींचने का खींचती है। उसी प्रकार तो पृथ्वी की ओर जो चंद्रमा इसका जो घूर्णन करता है वो किसके कारण करता है? गुरुत्व बल के कारण करता है। ठीक, अब देखो अपकेंद्रीय बल और अपकेंद्रीय बल और नाभिकीय बल, इनसे भी तीन से प्रश्न आपसे देखने को मिलते हैं। देखो अपकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल क्या होता है? अंदर की ओर लगने वाला बल। ये केंद्र है, इससे अंदर की ओर लगने वाला बल। ये चीजें देखो नोट करते जाइए सीधा सीधा, इसीलिए मैं कराता हूं इन चीजों को चार चार ऑप्शन को कि आपके अदर भी प्रश्न कंप्लीट हो जाए। कराने को मैं इन प-, 25 क्वेश्चन को 25 मिनट नहीं लगेंगी, ऑप्शन ए ऑप्शन बी ऐसा भी करा सकता हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि आपको एक बेहतरीन क्लास मिले और चार ऑप्शन जो भी दिए हुए उनका भी स्टेटमेंट जहां से प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो, वो पूरा कोशिश किया जाता है देने का। तो अब केंद्रीय बल अंदर की ओर लगने वाला बल, अब अपकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल समझ लीजिए बाहर की ओर लगने वाला बल। इसका सीधे को सीधा ये उदाहरण, ये क्वेश्चन अपकेंद्रीय बल से प्रश्न ज्यादातर पूछने को मिल, देखने को मिलता है कि जो मौत का कुआं है उसमें कौन सा बल लगता है। बाइक जब बाइकर बाइक चलाता है तो उसमें क्या लगता है? अपकेंद्रीय बल लगता है, बाहर की तरफ उसका प्रेशर रहता है। ठीक, अब देखो नाभिकीय बल, नाभिकीय बल भी समझ लीजिए। परमाणु में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच लगने वाला बल, किसी परमाणु में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के बीच लगने वाले बल को क्या कहते हैं? नाभिकीय बल कहते हैं। ठीक, यहां तक चीजें क्लियर हुई, नाभिकीय बल कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए सिलिका घुलनशील है, सिलिका घुलनशील है, सिलिका घुलनशील है, बताइए सिलिका घुलनशील है हाइड्रोजन फ्लोराइड में, बताइए किसमें? H two S O four, ammonium, sulphuric अम्ल, बताइए चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, चारों में से कौन सा आंसर होगा? क्योंकि मैं हिंदी में भी आपको नाम बता रहा हूं तो और आपको हिंट मिल चुकी होगी। तो इसका राइट, राइट आंसर क्या होगा? सिलिका किसमें घुलनशील है, बताइए इसका जवाब, कमेंट्स में जवाब दीजिए। फाइव का ए दिया था राहुल ने, सही जवाब था आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए। सिलिका घुलनशील है, सिलिका घुलनशील है तो किसमें घुलनशील है?
बताइए भाई किसमें घुलनशील है? नहीं अपना बताओ, कुछ तो बताओ, सजेशन दो। गलत, गलत से नहीं डरना चाहिए कभी। गलत जा रहा है आंसर जाने दो, आज सही गलत हो गया कल को सही भी ए होगा। ए ही है इसका राइट आंसर, हाइड्रोजन फ्लोराइड। क्या हो जाएगा? Hydrogen fluoride, hydrogen fluoride, hydrogen fluoride. ठीक, चलिए नेक्स्ट ऑप्शन ए राइट हो गया आपका। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने डिस्प्ले पे लगा हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेवन, एक अवतल दर्पण सूर्य के सामने इस तरह से रखा गया है कि सूर्य की किरणों का अभिसरण दर्पण के मुख्य अक्ष पर पांच सेंटीमीटर दूर एक बिंदु पर होता है। अब यदि तीन सेंटीमीटर लंबी एक मोमबत्ती को दर्पण के मुख्य अक्ष पर दस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाए तो मोमबत्ती की प्रतिबिंब कितनी दूर बनेगा? बताइए। पंद्रह, बीस, दस, पांच, ऑप्शन आपके सामने है, सॉल्व कीजिए। न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बताइए भाई, सॉल्व कीजिए इस न्यूमेरिकल क्वेश्चन को। राहुल थोड़ा कमेंट फास्ट कीजिए, स्लो आता है आपका कमेंट। बताइए इसका क्या आंसर होगा न्यूमेरिकल क्वेश्चन का। एक अवतल दर्पण सूर्य के सामने इस तरह से रखा गया है कि सूर्य की किरणें का अभिसरण दर्पण के अक्ष पर पांच सेंटीमीटर दूर एक बिंदु पर होता है। अब यदि तीन सेंटीमीटर लंबी एक मोमबत्ती को दर्पण के मुख्य अक्ष पर रख पर दस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाए तो मोमबत्ती द्वारा प्रतिबिंब कितनी दूरी पर होगा? चलिए क्वेश्चन को देखो, इसको सॉल्व कर ले देते हैं। अवतल दर्पण की फोकस दूरी, अवतल, अवतल दर्पण की फोकस दूरी, अवतल दर्पण की फोकस दूरी एफ बराबर कितना दे रखा है? फाइव माइनस फाइव सेंटीमीटर। ठीक, उसके बाद देखो, उसके बाद पांच सेंटीमीटर दूर एक बिंदु पर हो। अब यदि तीन सेंटीमीटर लंबी एक मोमबत्ती दर्पण के मुख्य अक्ष पर दस सेंटीमीटर की दूरी पर है, ठीक है, तो दर्पण से मोमबत्ती की दूरी, दर्पण से मोमबत्ती, मोमबत्ती की दूरी, दूरी यू बराबर कितना दे रखा है, माइनस दस सेंटीमीटर। ठीक, अब ये कह रहा है तो मोमबत्ती का प्रतिबिंब कितनी दूर बनेगा, तो मोमबत्ती का प्रतिबिंब कितनी दूर बनेगा। तो देखिए क्या ज्ञात करना है हमें, दर्पण से प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी, दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी क्या ज्ञात करना है, वी। ठीक है, अब देखो इसके लिए फॉर्मूला होता है, क्या फॉर्मूला होता है देखिए समझिए, वन अपॉन एफ बराबर वन वन अपॉन, ठीक है। अब इस फॉर्मूले में इसमें क्या है, आपको ये सेट करना है, कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में, है ही क्या इस क्वेश्चन में। देखिए वन अपॉन एफ कितना दे रखा है, एफ का मान एक बट्टे फाइव हो जाएगा बराबर, उसके बाद वन अपॉन वी, वी का मान ज्ञात करना है हमें, और प्लस यू का मान दे रखा है टेन, वन अपॉन टेन। ठीक है, अब देखो इसे सिंप्लीफाई कर लीजिए, इसे वन अपॉन वी को इधर ले आइए, इधर लाएँगे इक्वल के, तो ये हो जाएगा वन अपॉन वी बराबर वन अपॉन टेन, और ये वन अपॉन फाइव जब उधर जाएगा, ये इधर लाते हैं इसे, और ये इधर जाएगा तो ये माइनस का हो जाएगा वन अपॉन फाइव। ठीक है, अब इसका एलसीएम ले लेंगे हम, कितना हो जाएगा पचास हो जाएगा एलसीएम, दस पंजे पचास, फाइव, सॉरी सॉरी मैंने प्लस लगा दिया, ठीक माइनस ही रहेगा क्योंकि इधर आके ये माइनस का हो गया, माइनस पाँच धाम पचास दस, तो कितना आ जाएगा सिंप्लीफाई करेंगे तो माइनस के फाइव बट्टे पचास। ठीक है, तो और सॉल्व कर लीजिए इसे, तो माइनस के वन अपॉन टेन, माइनस के वन अपॉन टेन या टेन, ठीक है, टेन सेंटीमीटर, माइनस के वन अपॉन टेन है, उसे व्युत्क्रमण करेंगे इसका तो क्या हो जाएगा टेन सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर आपका आंसर होगा। Option number, option number C इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। माइनस की वैल्यू को जब हम प्लस में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, दस सेंटीमीटर हो जाएगा, वन अपॉइंट टेन को। ठीक, चलिए धर्मेंद्र सिंह, धर्मेंद्र सिंह ने पाँच, पाँच सेंटीमीटर दिया है भाई, पाँच, पाँच सेंटीमीटर कैसे दिया है, पाँच सेंटीमीटर कैसे दिया आपने, पाँच सेंटीमीटर नहीं होगा, दस सेंटीमीटर इसका सही जवाब होगा। चलिए, तो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आया होगा। एक बार दोबारा रिपीट, उत्तल दर्पण की फोकस दूरी आपको पाँच दे रखी है, दर्पण की मोमबत्ती की दूरी दस, और प-, हमें क्या लगाना था, प्रतिबिंब की दूरी, फॉर्मूला लगाया वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U, simplify करेंगे तो क्या निकल के आएगा, दस सेंटीमीटर। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने डिस्प्ले पे लगा हुआ है। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने डिस्प्ले पे लगा हुआ है, सॉल्व कीजिए। एक भीड़ भाड़ वाली सड़क पर एक बस की गति, गति का एक उदाहरण है। जो एक भीड़ भाड़ वाली ग-, बस रोड पर एक बस चल रही है तो वो कौन सी गति का उदाहरण है, बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने डिस्प्ले, रेखीय, एक समान, असमान, वृत्तीय। कौन सा आपका राइट आंसर होगा बताइए। राइट आंसर का जवाब दीजिए, क्या होगा इसका सही आंसर। जल्दी जल्दी फास्ट फास्ट कमेंट कीजिए, क्या होगा इसका राइट आंसर, क्या होगा सही आंसर का जवाब दीजिए भाई, सही आंसर का जवाब दीजिए। राइट आंसर आपका क्या होगा, ठीक, तो क्या होगा इसका राइट आंसर। अभी कमेंट्स नहीं आ रहे हैं, जल्दी जल्दी भेजो कमेंट्स। कैसा इशू आ रहा है आपका, अभी कमेंट्स बहुत लेट आती हैं, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स है इसमें टेक्निकल। चलिए, तो एक भीड़भाड़ वाली सड़क पर एक बस की गति कौन सी गति का उदाहरण, उदाहरण है। तो जब भीड़भाड़ होगी तो बस की स्पीड कभी बढ़ेगी कभी घटेगी, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, असमान, असमान हो जाएगा। क्या हो जाएगा, असमान, समान नहीं चलेगी, असमान गति करेगी बस, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। देखिए, शरीर की विशेषताओं को दर्शाने वाला शब्द निम्न में से कौन सा है। शरीर की विशेषताओं को दर्शाने वाला शब्द निम्न में से कौन सा है, बताइए, कमेंट कीजिए। राइट आंसर क्या है। धर्मेंद्र दे रहे हैं सी। देखो क्वेश्चन नंबर और साथ में लिखिए, इससे ये होता है कि आप लेट आपकी कमेंट आती है तो पिछले क्वेश्चन का आप जवाब दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर साथ में डाला करिए कि दो का सी, थ्री का सी, ऐसे इस तरीके कमेंट कीजिए। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। शरीर की विशेषताओं को दर्शाने वाला शब्द निम्न में से कौन सा है। एक प्रारूपी, समजीनी, पर्यावरण द्वारा नियंत्रित और समलक्षी। बताओ क्या होगा सही जवाब। सही जवाब इसका क्या होगा, कमेंट कीजिए, कमेंट करके बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। चलिए, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, समलाक्ष्मी, लाक्षी। क्या हो जाएगा, option number D, option number D इसका क्या होगा, सही जवाब होगा। आशा करता हूं बहुत अच्छी क्लास चल रही है, आप वीडियो को शेयर करेंगे, जिन तक जो एस्पिरेंट हैं RRB group D railway के लिए उन तक ये वीडियो पहुंच पाए। तो भाई कैसे शेर सो रहे हो, कैसे इतनी नींद आ रही है आपको? अगर सोते ही रह जाओगे तो कुछ नहीं मिलेगा, भूखे मर जाओगे। नींद से जागो, पढ़ाई करो, अध्ययन करो, बिना पढ़े कुछ नहीं है। क्वेश्चन है को उभयलिंगी फूल के रूप में जाना जाता है। ये क्वेश्चन तो बा-, कई बार रिपीट हो चुका है, मैंने अब तक जो क्लास कराई है दस क्लास करा दी इस प्रैक्टिस सेट की, मॉक टेस्ट की, तो उसमें ये क्वेश्चन आया हुआ है। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा।
भाई अपनी तैयारी को जांचो, आप कितने पानी में हो, कितने नंबर ला पा रहे हो इस 25 क्वेश्चन में से। ऐसे काम नहीं चलेगा। एक दिन आप क्लास में आते हो, दूसरे दिन गायब हो जाते हो, तो इससे क्या है, इससे कुछ नहीं होने वाला। चीजों को थोड़ा बेहतर कीजिए, बात समझ रहे हैं, चीजों को थोड़ा बेहतर करने की कोशिश कीजिए। धर्मेंद्र 10 का बी दे रहे हैं, धर्मेंद्र 10 का बी, बिल्कुल राइट जवाब, बिल्कुल सही जवाब, ऑप्शन नंबर बी होगा, option number B, option number B को उभयलिंगी फूल के रूप में जाना जाता है। 10 का क्या हो जाएगा, बी होगा, 10 का बी। देखो ऑनलाइन में कितना वो है, एक एक दो दो बच्चों की वजह से क्लास पे भी क्लास चलानी पड़ रही है। यहाँ ऑफलाइन में इतने सारे बच्चे रहते हैं, थोड़ा अजीब सा लगता है, लेकिन भाई ऑनलाइन का भी स्टार्ट करना पड़ रहा है, क्योंकि ऑनलाइन में भी जुड़ना होना चाहिए। आज कम है तो कल को ज़्यादा भी होंगे, क्योंकि सभी तक हमारी पढ़ाई पहुँच सके, कॉन्सेप्ट हमारे पहुँच सके। ठीक, तो चीज़ें जुड़ेंगी, स्टूडेंट और जुड़ते चले जाएंगे समय के साथ। चलिए, तो क्या हो जाएगा, सरसों क्या है, एक उभयलिंगी पुष्प है। सरसों क्या है, एक उभयलिंगी पुष्प है। चलिए नेक्स्ट की देखिए क्वेश्चन नंबर 11, निम्न में से किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग नहीं होता? किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग नहीं होता, बताइए, जवाब दीजिए भाई, किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग नहीं होता है, बताइए, कमेंट में जवाब दीजिए, किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग नहीं होता, दीजिए कमेंट में जवाब। ओके ओके, आंसर का जवाब दीजिए, ये पर्सनल चीजें मत वो कीजिए। अध्ययन करते हैं तो अच्छी बात है, रहे ये बातें। चलिए ठीक, ऑप्शन का जवाब, क्वेश्चन का जवाब दीजिए। क्वेश्चन क्या होगा, निम्न में से किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग नहीं होता? निम्न में से किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग नहीं होता? ये पर्सनल चीजों के मैसेज मत कीजिए, इसमें डिलीट कीजिए मैसेज को, क्योंकि इस वीडियो को सभी लोग देखेंगे, बाद में शो होती है, कमेंट्स भी जाते हैं। ठीक, चलिए, निम्न में से किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग नहीं होता, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो किसका हो जाएगा, सर पश्चदर्शी दर्पण। पश्चदर्शी दर्पण क्या होता है, क्या होता है, राइट आंसर ये होगा। गाड़ियों के जो साइड में जो मिरर लगे हुए थे, होते हैं पश्चदर्शी, उसमें क्या लगता है, उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। किसका, उत्तल दर्पण का। तो ये कह रहा है निम्न में से किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग नहीं होता? नहीं होता तो किसमें, पश्चदर्शी दर्पण में। किसका प्रयोग होता है इसमें, उत्तल दर्पण का। तो right answer option number B. बाकी सर्च लाइट, सौर भट्टी, गाड़ी की हेडलाइट, इनमें किसका प्रयोग किया जाता है, अवतल दर्पण का। अवतल दर्पण का इनमें क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं।
देखिए, गुरुत्वाकर्षण बल वस्तुओं के बीच मौजूद होता है, परंतु इसमें इसे तब तक महसूस नहीं किया जा सकता जब तक कि वस्तुओं का द्रव्यमान बहुत अधिक, जैसे कि ग्रहों में नहीं होता। तो बताइए, चार प्रत्येक और हरेक, केवल एक, केवल दो। क्वेश्चन को दोबारा एक बार रिपीट कर रहा हूं, दोबारा समझ लीजिए क्वेश्चन कह क्या रहा है इसमें। क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण बल वस्तुओं के बीच मौजूद होता है, परंतु इसे तब तक महसूस नहीं किया जा सकता जब तक कि वस्तुओं का द्रव्यमान बहुत अधिक हो, जैसे कि ग्रहों में नहीं है। तो वस्तुओं, इसका राइट आंसर का जवाब क्या होगा बताइए, क्या होगा इसका राइट आंसर? भाई 25, अगर आप ग्रुप डी में नौकरी लेने का और आरआरबी में ग्रुप डी लेने का रेलवे में सपना देख रहे हैं और साइंस आपकी कंप्लीट नहीं है तो ऐसे सपना पूरा नहीं होगा कि बगैर साइंस के आप सिलेक्शन ले जाएं। इतनी बेहतरीन क्लास चलती है और आप एक दिन क्लास में आते हो, दूसरे दिन क्लास में नहीं आते हो। आज थोड़ा मैं मानता हूं कि क्लास थोड़ा डिले हो गया, इंटरनेट का इशू रहा, लेकिन आगे से नहीं होगा, चीजों को बेहतर करने की कोशिश की जा रही है। ठीक, तो चलिए देखो क्या होगा इसका। प्रत्येक और हरेक, गुरुत्वाकर्षण बल प्रत्येक वस्तुओं के बीच मौजूद होता है। गुरुत्वाकर्षण बल हर वस्तु में गुरुत्वाकर्षण बल लगता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, आप किसी जगत में सभी जीवों को रखेंगे जो कोशिका भित्ति के साथ बहुकोशिकीय सुकेंद्रित हैं। आप किस जगत में सभी जीवों को रखेंगे जो कोशिका भित्ति के साथ बहुकोशिकीय सुकेंद्रित हैं? सही जवाब क्या होगा? सही जवाब इसका क्या होगा बताइए, राइट आंसर। सही जवाब इसका क्या होगा? एनिमालिया, मोनेरा, प्लांटी, प्रोटिस्टा। आप जगत में सभी जीवों को रखेंगे जो कोशिका भित्ति के साथ बहुकोशिकीय सुकेंद्रित हैं। सही जवाब इसका क्या होगा? कमेंट करके दीजिए, कमेंट कीजिए इसका सही जवाब क्या होगा, बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। तो क्या होगा इसका सही जवाब? भाई इतने सरल सरल आपसे क्वेश्चनों के जवाब नहीं दे पा रहे हैं आप, क्या करेंगे? राहुल का जवाब आया तेरह का, तेरह का ए दे रहे हैं ये। आप किस जगत में सभी जीवों को रखेंगे जो कोशिका भित्ति के साथ बहुकोशिकीय सुकेंद्रिक है? तो क्या होगा right answer? Plantae, option number C right answer आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ेंगे। देखिए दंतवल्क, दंत एनोमोल में किससे बना होता है? जो दंतवल्क है, दंतवल्क किसका बना होता है बताइए? Potassium phosphate, calcium phosphate, ferrous phosphate और सोडियम फॉस्फेट किसका बना होता है बताइए? इसका सही जवाब क्या होगा? सही जवाब इसका क्या होगा बताइए? दंतवल्क किसका बना होता है बताइए, इसका सही जवाब क्या होगा भाई? दंतवल्क किसका बना होता है, इसका सही जवाब क्या होगा?
कमेंट कीजिए। दंतवल्क, दंत एनामेल किससे बना होता है? Potassium phosphate, calcium phosphate, ferrous phosphate और सोडियम फॉस्फेट। सही आंसर का जवाब दीजिए। आंसर आ चुका है, चौदह का ए दे रहे हैं। और दीजिए कमेंट, इतने लोग जुड़े हुए हैं भाई, आंसर जवाब क्यों नहीं दे पा रहे हो आप? या तो आप पढ़ाई नहीं कर रहे हो, लाइव पे तो जुड़ रहे हो लेकिन आंसर नहीं आ रहे हैं आपके। अरे ये क्वेश्चन तो आपको रट गए होंगे, इतने दिनों से तैयारी कर रहे हैं, या तो आप तैयारी नहीं कर रहे हो, आप पढ़ नहीं रहे हो, और पढ़ रहे होते तो आप आंसर देते हैं इनकी। तो क्या क्या जवाब होगा इसका, बताइए जल्दी, क्या जवाब होगा? देखो इसका आंसर नंबर क्या होगा, इसमें थोड़ा ऑप्शन उसने टाइपिस्ट ने मिस्टेक कर दी है, ए बी सी डी, ठीक है, चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो क्या होगा? Calcium phosphate, calcium phosphate, option number B, option number B हो जाएगा आपका राइट आंसर, कैल्शियम फॉस्फेट। दंतवल्क दंत एनामेल में किससे बने हो, किसका बना होता है, तो किसका? कैल्शियम फॉस्फेट का। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए एक ही समूह में तत्वों के समान है, एक ही समूह में तत्वों के समान है, बताइए क्या होगा इसका आंसर? एक ही समूह में तत्वों के समान है, सही आंसर का जवाब दीजिए, क्या होगा इसका सही आंसर? सही आंसर का जवाब दीजिए भाई, क्या होगा इसका सही आंसर? इसका जवाब क्या होगा, दीजिए इसका जवाब। इसका आंसर क्या होगा? एक ही समूह में तत्वों के समान है, इसका राइट आंसर का जवाब दीजिए जल्दी कमेंट्स में। आपकी इतने आज तो बिल्कुल न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी नहीं है, एक दो न्यूमेरिकल आया था ओनली, दो थे, और अभी तक तो तीसरा कोई आया नहीं है, और फिर भी आप थ्योरी के इतने सरल क्वेश्चनों के जवाब नहीं दे रहे हैं। जल्दी जल्दी दीजिए। धर्मेंद्र का जवाब आया है पंद्रह का ए, पंद्रह का ए दे रहे हैं धर्मेंद्र। और दीजिए जवाब फर्स्ट जल्दी जल्दी, पंद्रह का ए भाई कैसे दे रहे हो? चलिए क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? रासायनिक गुण, रासायनिक गुण, रासायनिक गुण, ऑप्शन नंबर डी। एक ही समूह तत्वों के समान है रासायनिक गुण, एक ही जो तत्व है उसमें रा, उसके रासायनिक गुण समान होते हैं। पीरियोडिक टेबल में जो समूह होते हैं उसमें जो तत्व होते हैं उनके रासायनिक गुण क्या होते हैं? समान होते हैं। तो रासायनिक गुण समान होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। देखिए लोह जंग का रंग है, लोह जंग का रंग है कौन सा है? लाल ग्रे, लाल पीला, लाल नीला, लाल भूरे रंग का। बताइए क्या होगा जवाब, बताइए इसका जवाब क्या होगा?
कमेंट करके बताइए इसका जवाब क्या होगा। लोह जंग का रंग लाल ग्रे, लाल पीला, लाल नीला, लाल भूरे रंग। सही जवाब का आंसर दीजिए कमेंट में, इसका आंसर का जवाब क्या होगा। चलिए कमेंट कीजिए फास्ट, क्या होगा इसका जवाब सही। रेड ग्रे कमेंट कर रहे हैं, रेड ग्रे। और लोग कीजिए कमेंट, सही आंसर का जवाब दीजिए भाई, सभी दीजिए जल्दी जल्दी आंसर का जवाब दीजिए। लोह जंग का रंग है, लोह जंग का रंग है, लोह जंग, लोह जंग का रंग है तो क्या है लोह जंग का रंग? लाल भूरे रंग का, लाल भूरे रंग का, लाल भूरे रंग का। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी, लाल भूरे रंग का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए निम्नलिखित में से क्या समान है? चार ऑप्शन आपके सामने स्टेटमेंट दिए हुए हैं, इनमें क्या चीज समान है वो आपको बताना है। देखो मैं ऑप्शन पढ़ता हूं, आप सुनते जाइए और एक बार आप पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। चलिए, एक तीव्र गति से आता कंकड़ किसी व्यक्ति को चोट पहुंचा सकता है। एक तीव्र गति से आता कंकड़ किसी व्यक्ति को चोट पहुंचा सकता है या खिड़की कांच तोड़ सकता है। ये होगा पहला स्टेटमेंट। दूसरा है किसी गतिशील वाहन की ऊर्जा। उसके बाद ऑप्शन सी, तेजी से चलती हुई, तेजी से चलती हुई हवा कई घरों को नुकसान पहुंचा सकती है। और उसके बाद ऑप्शन नंबर डी, हवा पवन चक्की के फलकों को चला सकती है। हवा पवन चक्की के फलकों को चला सकती है। तो बताइए इसका राइट आंसर का जवाब क्या होगा। अब तो आपको हिंट भी मिल गई होगी यहां से, इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सत्रह का जवाब दीजिए भाई, क्या होगा इसका सही जवाब। क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से इनमें चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं आपको, चार स्टेटों में से स्टेटमेंट में से सही जवाब क्या होगा, सही जवाब दीजिए, बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। कमेंट्स कीजिए फास्ट। जितने लोग जुड़े हुए हैं वो भी कमेंट जवाब पूरे के पूरे सही जवाब नहीं दे रहे हैं, मतलब कमेंट ही नहीं करते हैं। भाई गलत हो आपका आंसर, प्रयास तो कीजिए, आज गलत करोगे जब तो सही कीजिए करेंगे करोगे, और आप जवाब ही नहीं दे रहे हो तो कैसे सर आएगा सॉल्यूशन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, क्या हो जाएगा। सोलह का डी दे रहे हैं राहुल, सोलह अति तीव्र गति, अति तीव्र गति।
देखो इसमें क्या है, एक चीज अति तीव्र गति, ये कोई गति थोड़ी अति तीव्र गति, कोई नाम है अति तीव्र गति, गतिज ऊर्जा। देखो गतिज ऊर्जा इसमें क्या है, समान है, सभी में क्या हो रहा है, स्टेटमेंट समझिए, ये कोई ऑप्शन नहीं है, रख दिया है डी ऑप्शन। सभी में क्या है, गतिज ऊर्जा सब में क्या हो रही है, गति हो रही है। ऊपर वाले स्टेटमेंट में भी गति हो रही है, उसके बाद गतिशील यहाँ भी गति हो रही है, उसके बाद तेजी से चलती, चलती हवा यहाँ पर भी गति हो रही है, और हवा पवन चक्की फलकों को चला सकती है, तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, गति हो रही है। तो चीजें समझ पाए तो इसका राइट आंसर का जवाब क्या होगा कि गतिज ऊर्जा। क्या हो जाएगा, गतिज ऊर्जा। चलिए राइट आंसर के नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा गति के साथ बढ़ती है? निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा गति के साथ बढ़ती है? बताइए इसका राइट आंसर का जवाब क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा गति के साथ बढ़ती है? जवाब दीजिए इसका। कौन सी ऊर्जा गति के साथ बढ़ती है, बताइए। सही आंसर क्या होगा इसका? कौन सी ऊर्जा गति के साथ बढ़ती है, बताइए। कौन सी ऊर्जा गति के साथ बढ़ती है? कमेंट कीजिए और सही आंसर का जवाब दीजिए। क्या होगा इसका सही आंसर? गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। अठारह का ए दे रहे हैं राहुल, बिल्कुल सही जवाब है भाई आपका। अठारह का ए हो जाएगा, क्या हो जाएगा? गतिज ऊर्जा। क्या हो जाएगा? गतिज ऊर्जा। चीजें थोड़ा फास्ट करेंगे, ठीक है। आपको बार बार ये चीजें बताने की आप पिछली क्लास में क्लास ले रहे हैं, सब कुछ बता दिया है मैंने। स्थित ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट किया जाता है। स्थित ऊर्जा आपको कोई वस्तु अपने स्थिति व आकार में जो के कारण कार्य करने की जो क्षमता होती है उसे स्थिति ऊर्जा कहते हैं। विद्युत ऊर्जा आपकी इलेक्ट्रिसिटी आ गई आपकी, ठीक है। तो चीजें यहाँ तक क्लियर हुई। चलिए, डायलिसिस की प्रक्रिया किससे संबंधित है? डायलिसिस की प्रक्रिया किससे संबंधित है, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जवाब दीजिए। डायलिसिस की प्रक्रिया किससे संबंधित है? इस क्वेश्चन का सही जवाब देंगे आप कमेंट करके। बताइए इसका क्या होगा। जिगर, गुर्दा, पेट, फेफड़े। बताइए इसका राइट आंसर कमेंट करके, क्या होगा सही आंसर। धर्मेंद्र अठारह का ए दे रहे हैं अभी, फास्ट कमेंट कीजिए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जवाब दीजिए। डायलिसिस की प्रक्रिया किससे संबंधित है? जिगर, गुर्दा, फेफड़े, ठीक, और पेट। सही आंसर का जवाब दीजिए। उन्नीस का डी, उन्नीस का डी दे रहे हो।
सही आंसर मुझे लगता है आप पढ़ाई की थोड़ा अध्ययन से सही से पढ़ाई नहीं कर रहे हो। बताइए इसका सही आंसर का जवाब क्या होगा? राहुल का आया 19 का बी, तो सही आंसर क्या आ जाएगा? 19 का बी, गुर्दा हो जाएगा इसका सही आंसर का जवाब, गुर्दा इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ेंगे। देखिए, जब लोहे को खालिस्तान और के साथ मिश्रित किया जाता है तो हमें क्या मिलता है? स्टेनलेस, स्टेनलेस मिलता है, स्टेनलेस स्टील मिलता है। तो बताइए किस किस को मिक्स किया जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने डिस्प्ले पे हैं, बताइए किस किस को इसमें मिक्स किया जाता है। बताओ जवाब क्या होगा, सही जवाब कमेंट करके बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। कैसे भाग जाते हो भाई, आंसर के जवाब नहीं दे रहे हो तो इस वजह से लाइफ से भाग जाते हो। अरे पढ़ाई कीजिए कम से कम, अगर आपको आंसर के जवाब नहीं दे पा रहे हो आप तो कम से कम आप चीज़ों को सीखोगे तो सही, बिना सीखे कुछ नहीं है। और दूसरी चीज़ ये है कि यदि आपको अपने माता पिता का भाई सपना पूरा करना है तो चीज़ें पढ़नी तो पड़ेगी, बिना पढ़े कुछ भी पॉसिबल नहीं है इस दुनिया में। अगर जॉब पानी है, सिलेक्शन पाना है, एक रेस्पेक्ट पानी है और पिताजी के का सर सम्मान से ऊपर करना है तो पढ़ना तो पड़ेगा। तो चलिए जवाब दीजिए, पढ़ना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। बताइए तो क्या हो जाएगा इसका? Option number A nickel, nickel और plus chromium, chromium, nickel plus chromium का जब हम मिक्सर करते हैं तो बड़ा क्या मिलता है हमें? स्टेन, स्टेनलेस, क्या मिलता है? स्टेनलेस स्टील, स्टेनलेस स्टील हमें मिलती है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ेंगे। देखिए एमएन के ऑक्साइड की अम्लता का सही बढ़ता क्रम क्या है? बताइए इसका राइट आंसर का जवाब क्या होगा? एमएन की ऑक्साइड, एमएन ऑक्साइड, एमएन के ऑक्साइड की अम्लता का सही बढ़ता क्रम क्या होगा? चार ऑप्शन आपके सामने डिस्प्ले में है, बताइए भाई जवाब दीजिए, सही जवाब का आप आंसर दीजिए क्या होगा, सही आंसर का जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21 का जवाब दीजिए क्या होगा सही आंसर। और आज आपकी क्लास वैसे सही चल रही होगी, क्वालिटी का थोड़ा हो सकता है कि क्वालिटी थोड़ी आपको सही ना मिल पा रही हो, क्योंकि आज इंटरनेट का थोड़ा इशू रहा, आज की क्लास भी आपकी इसी वजह से थोड़ी लेट हो गई थी। ठीक, तो बताइए इसका जवाब क्या होगा, बताइए इसका जवाब क्या होगा, सही आंसर का जवाब देंगे कि क्या होगा इसका राइट आंसर।
थोड़ा कमेंट फास्ट दीजिए क्योंकि फास्ट कमेंट्स दोगे आप जब ही उसका आंसर होगा। धर्मेंद्र दे रहे हैं 21 का ए, 21 का ए सही जवाब है आपका, 21 का ए। चलिए टाइम भी हो गया भाई, और क्या हो जाएगा राइट आंसर? 21 का ए हो जाएगा। चलिए ठीक, सही जवाब है आपका, बिल्कुल बिल्कुल आपका क्या है, सही जवाब होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने डिस्प्ले पर लगा हुआ है। जब प्रयुक्त बल की दिशा और वस्तु के गतिशील होने की दिशा एक दूसरे के लंबवत हो, जब प्रयुक्त बल की दिशा और वस्तु के गतिशील होने की दिशा एक दूसरे के लंबवत हो तो क्या होगा? शक्ति का प्रयोग नहीं किया गया, शक्ति का प्रयोग किया गया, कोई कार्य नहीं हुआ, कार्य हुआ। सही आंसर का जवाब आप देंगे, सही आंसर का जवाब आप देंगे। क्या होगा इसका राइट आंसर? कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर का जवाब क्या होगा। यदि आप RRB GROUP D की तैयारी कर रहे हैं और आपके भाई जो भी हैं, फ्रेंड्स हैं, वो भी अगर आरआरबी रेलवे और ग्रुप डी की एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं तो उन तक इस क्लास को शेयर कीजिए, जिससे कि उनको इस क्लास का पूरा पूरा फायदा मिले, क्योंकि ये एक मॉक टेस्ट क्लास है और इससे आपको बहुत ही अच्छा फायदा होने वाला है। क्यों होने वाला है? क्योंकि आप अपनी तैयारी को जांच सकते हो कि आपकी तैयारी कितनी बेहतर है, आपकी तैयारी कितनी बेहतर है, तो अपनी तैयारियों को तो हम जांच सकते हो। इसके बाद बताइए इसका कमेंट में जवाब क्या होगा। जब प्रयुक्त बल की दिशा और वस्तु के गतिशील होने की दिशा एक दूसरे के लंबवत हो तो क्या होगा इसका सही आंसर? बताइए कमेंट में। चलिए तो क्या हो जाएगा? कोई कार्य नहीं हुआ है, कोई कार्य नहीं हुआ है। चलिए ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। देखिए फास्फोरस के एक परमाणुकता क्या है? फास्फोरस की एक परमाणुकता क्या है बताइए। क्वेश्चन नंबर 23, फास्फोरस की एक परमाणुकता क्या है? राइट आंसर क्या होगा कमेंट में कीजिए, दीजिए इसका कमेंट में आंसर। फास्फोरस की एक परमा-, परमाणुकता क्या है, क्या है बताइए। वह परमाणुकता, द्वि परमाणुकता, चतुर्परमाणुकता, एक परमाणुकता। क्या होगा इसका सही आंसर? सही आंसर का जवाब दीजिए, क्या होगा इसका सही आंसर भाई? आज आपने वीडियो को शेयर नहीं किया है और तो इस वजह से वीडियो को तो आज मैंने भी शेयर नहीं किया, डायरेक्ट ही बस क्लास आपकी स्टार्ट कर दी थी, तो कुछ चीज़ें इस वजह से भी नहीं जुड़ पाए, ठीक है। और चीज़ें हो जाएंगी आराम से। सबसे बड़ी बात होती है कि आपको पढ़ाई मिलनी चाहिए अच्छी, आपको बेस्ट कंटेंट दिया जा रहा है, कोई कंटेंट इधर उधर से उठा के नहीं दिया जा रहा है, हर कंटेंट को प्रीवियस ईयर से ही उठा के आपके सामने दिया जा रहा है। और दूसरा नंबर आपकी कमेंट को पढ़ा जा रहा है साथ के साथ, ठीक। अगर आप अदर किसी चैनल पर जाते हैं जहां बहुत सारी भीड़ होती है तो आपकी कमेंट भी नहीं पढ़ी जाती, चलिए तो क्या हो जाएगा? क्या राहुल ने दिया तेईस का सी, तेईस का सी सही जवाब दे रहे हैं राहुल। चतुर परमाणु, चतुर परमाणु, right answer option number C हो जाएगा। फास्फोरस के परमाणुकता क्या है? सी। चलिए देखिए क्वेश्चन समाप्त हो चुके हैं, इतने ही क्वेश्चन थे इसमें। Thanks for watching. यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, क्योंकि ये थंब इंप्रेशन कहता है कि मुझे दबाइए, मैं आपका इंतजार कर रहा हूं। और इसके बाद चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपको, आपको नोटिस उसका पहुंच जाए। ठीक है, और उसके बाद वीडियो को क्या करेंगे, वीडियो को करेंगे शेयर। वीडियो को शेयर कीजिए जिससे कि और भी आपके जो भाई बहन हैं और मित्र हैं, फ्रेंड हैं, उन तक ये वीडियो पहुंच पाए। और एक चीज़ और कहता हूं मैं लास्ट में, आप अपना स्कोर जरूर लिखेंगे कि इन 24 से 25 क्वेश्चन जो भी हैं उनमें से आपके सही क्वेश्चन के जवाब कितने गए। जब ये LIVE CLASS बंद हो जाएगी तो उसके बाद उस कमेंट में डालेंगे कि सर मेरा स्कोर इतना रहा 25 क्वेश्चनों में से, मेरे इतने सही जवाब गए, ठीक, वो आप अपना डालेंगे। ठीक है, तो इसी के साथ क्लास आपको एक प्यारा सा कमेंट डालेंगे कि क्लास आपकी कैसी लगी आपको, ऑफलाइन कमेंट में। ऑफलाइन जब वीडियो ये एंड हो जाएगी लाइव, तो उसके बाद जब ऑफलाइन हो जाएगी वीडियो तो उसमें आप एक प्यारा सा कमेंट डालेंगे कि आपको वीडियो कैसी लगी। ठीक है, उसके बाद इस क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं और बहुत बेहतरीन क्लास रही। ठीक, धन्यवाद।